मुलताई नगर के लिए आज एक दुखद खबर सामने आ रही है। मुलताई नगर के जाने माने डॉक्टर समाजसेवी डॉक्टर अशोक भार्गव लंबी बीमारी के चलते अब हमारे बीच नहीं रहे। माँ ताप्ती अपने चरणों में उन्हें स्थान दे। humdard news की ओर से भावपूर्ण श्रद्धांजलि। मुलताई नगर के एक अधिवक्ता को सीएम हेल्पलाइन में शिकायत करना पड़ा महंगा। नगरपालिका कचरा वाहन द्वारा नहीं उठाया जा रहा उनके घर का कचरा। खबर मुलताई से 27 नवंबर। मुलताई नगर में घर तक नगरपालिका के कचरा वाहन नहीं आने की शिकायत नगरपालिका कार्यालय में करने के बाद कोई सुनवाई नहीं की हुई तो शिकायतकर्ता अधिवक्ता ने सीएम हेल्पलाइन में शिकायत कर दी। शिकायत का निराकरण होना तो दूर रहा, उल्टा अब कचरा वाहन चालक जहां शिकायत की उन्हीं से कचरा उठाने की बात कहकर कचरा नहीं उठा रहा है। इस बात से परेशान हो चुके भगत सिंह वार्ड निवासी अधिवक्ता ने घर के सामने कचरा वाहन नहीं आने की शिकायत मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से की है। आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
मेरा नाम कमलेश गावंड है, मैं एडवोकेट हूँ।
कहाँ रहते हो आप?
मैं भगत सिंह वार्ड विवेकानंद स्कूल गली पे रहता हूँ, मुल्ताई में।
कौन कौन से शहर में? अच्छा जो आपने मुख्यमंत्री जी के नाम शिकायत की है ये शिकायत करने की क्या वजह बताइए ज़रा।
जी। हमारे घर के पास में कचरा गाड़ी नहीं आ रही थी। इस, इसके, इसकी शिकायत शिकायत मैंने मौखिक रूप से सी एम ओ साहब को की थी। उनके द्वारा कर्मचारी को बोला गया कि आप अपने साथ देख ले। तो उसके बाद जब उसको बोला कि भाई हमारे घर के सामने आना चाहिए कचरा गाड़ी, तो उसके द्वारा साफ मना कर दिया गया कि आपके घर के सामने नहीं आएंगी। और आप फिर उसके बाद भी मैं काफ़ी दूर जाके कचरा डालने जब उसे गाड़ी में जाता था डालने, उसके द्वारा सीधे बाल्टी पकड़ ली गई और बोला गया कि आप, आपके द्वारा एक सौ इक्यासी में शिकायत की गई है। मैंने हाँ मैंने की है। तो बोले ठीक है, आपका कचरा वो सी एम ओ साहब उठाएंगे, सी एम ओ साहब, सी एम साहब उठाएंगे या फिर अपने एक सौ इक्यासी शिकायत वाले उठाएंगे।
अच्छा तो आप क्या चाहते हो?
भाई कचरा वाहन घर के सामने आना चाहिए और कचरा ले जाना चाहिए बराबर।
लेकिन अभी तो आपके घर के पास में रोड ख़राब है तो कचरा वाहन नहीं आ रहा ना आपके घर के पास में?
नहीं तो ये, ये अदर गाड़ियाँ चलती है, भाई इतनी दिक्कत नहीं है कि कचरा गाड़ी कचरा गाड़ी नहीं आ सके।
अच्छा।
ये हम लोग भी तो आना जाना लग, लगाए रखते हैं ना।
तो आप तो कचरा गाड़ी के पास में कचरा भी फेंक जाके डाल सकते हो ना?
डालने गया था तो साफ मना कर दिया, डस्टबिन पकड़ ली गई मेरी, मना कर दिया।
हाँ क्या बोले?
बोले सी एम ओ साहब ने साफ मना कर दिया कि आप आपका कचरा डालने नहीं दिया जाएगा।
अच्छा। अच्छा कौन उठाएगा कचरा आपका?
आपका सी एम साहब उठाए या एक सौ इक्यासी वाले उठाए, वहीं पे शिकायत की है बोले आपने।
मुलताई ताप्ती मेले में दिखने लगी चहल पहल, आए झूले, लगने लगी दुकानें। आठ दिन में लगकर तैयार होगा ताप्ती मेला। खबर मुलताई से 27 नवंबर। मां ताप्ती की पवित्र नगरी मुलताई में कोरोना काल के बाद एक वर्ष के अंतराल से मां ताप्ती का मेला इस बार फिर लगने जा रहा है। लोगों को बड़े लंबे समय से मां ताप्ती मेला लगने का इंतजार था।
धीरे धीरे अब ताप्ती मेला स्थल पर चहल पहल नजर आने लगी है। मेला स्थल पर कुछ दुकानें और झूले भी पहुंच चुके हैं और कुछ ही दिनों में यह मेला अपने चरम पर पहुंचेगा और लोग इसका आनंद उठा सकते हैं। मेले में झूले लगभग आ चुके हैं, अब इन्हें लगने का इंतज़ार है। झूला व्यवसायी का कहना है कि लगभग आठ दिन के अंदर में यह झूले लगकर पूरी तरह तैयार हो जाएंगे और लोग इसका लुत्फ उठा सकते हैं। मुलताई से कुलदीप पहाड़े की रिपोर्ट। मुलताई नगर के स्वच्छता ब्रांड एम्बेसडर गगनदीप खेरे ने मुलताई कृषि मंडी का किया निरीक्षण, गंदगी देख सफाई करने की की अपील। खबर मुलताई से 27 नवंबर। मुलताई नगर पालिका द्वारा स्वच्छता ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए गगनदीप खेरे जी ने मुलताई कृषि उपज मंडी का दौरा किया। इस दौरान उन्हें वहां पे गंदगी नजर आई। उन्होंने सभी से गंदगी ना करने और साफ सफाई बनाए रखने का आग्रह किया। इस मौके पर उनसे बात की गई, आइए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा।
मंडी में निरीक्षण किया, साफ सफाई को लेकर उसके बारे में जानकारी दे।
मुझे जानकारी प्राप्त ये हुई थी, कुछ सब्जी व्यापारी ने बताया था कि यहाँ पे साफ सफाई की व्यवस्था के संबंध में उन्हें कुछ दिक्कत दिक्कतें आ रही है। तो उसके संबंध में हमारे पत्रकार साथियों के साथ मैंने यहाँ पे निरीक्षण किया और ये देखने में आया है कि यहाँ पे जैसे कचरा गाड़ी नहीं आ रही है नगर पालिका की, जैसे उन्होंने बताया सुबह के समय, और साफ सफाई व्यवस्थित रूप से नहीं हो रही है। तो ये सब संज्ञान में लेके अब हम प्रयास करेंगे कि यहाँ सफाई व्यवस्था बनी रहे।
मुलताई बस स्टैंड पर आज शनिवार को एक मानसिक रूप से विक्षिप्त महिला द्वारा उत्पात मचाया गया। खबर मुलताई से 27 नवंबर। मुलताई नगर के बीचों बीच स्थित बस स्टैंड पर आज एक मानसिक रूप से विक्षिप्त महिला द्वारा उत्पात मचाया गया। उस महिला के द्वारा लगातार दुकानों के सामने जाकर चिल्लाचोट की जा रही है और दुकान वालों को और राहगीरों को परेशान किया जा रहा है। बस स्टैंड पर मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि यह विक्षिप्त महिला विगत दो तीन महीनों से बस स्टैंड पर रह रही है, लेकिन कुछ दिनों से यह लगातार बस स्टैंड पर उत्पात मचा रही है। इसके द्वारा लगातार लोगों की शटरों पर पत्थर मारे जा रहे हैं और कई बार यह महिला अपने हाथ में पत्थर, फरसी आदि लेकर लोगों के पीछे मारने के लिए भी दौड़ जाती है। इस महिला की बोली से यह महिला दक्षिण भारत की होना प्रतीत होती है। लोगों का कहना है कि यह महिला कई बार ऊपर छत पर चढ़कर भी चिल्लाती है कि मैं कूद जाऊंगी। वहीं कई बार बस स्टैंड पर बैठे यात्रियों को भी यह महिला परेशान करते हुए नजर आती है। लोगों का कहना है कि शासन प्रशासन द्वारा इस ओर ध्यान दिया जाना चाहिए, अन्यथा किसी बड़ी घटना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। मुलताई से कुलदीप पहाड़ी की रिपोर्ट।
ಎಳ್ಳು ತಿನ್ನೋಡು ತಿನ್ನಾಕ ಬರ್ತಿ ನೋಡು ಗೂಡ್ಸ್ಕೊಂಡು ತಿನ್ನೋದ್ ಕಲಿ.
विश्व विकलांग दिवस के अवसर पर विकासखंड स्तरीय दिव्यांग खेलकूद प्रतियोगिता का मुलताई में हुआ आयोजन। खबर मुलताई से 27 नवंबर। आज विश्व विकलांग दिवस के अवसर पर मुलताई नवीन हायर सेकेंडरी स्कूल के खेल मैदान में विकासखंड स्तरीय दिव्यांग खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें ब्लॉक से आए हुए छात्र छात्राओं ने खेलकूद में हिस्सा लिया। इस अवसर पर कुर्सी दौड़, रंगोली प्रतियोगिता एवं चित्रकला आदि प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया, जिसमें बच्चों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
आज के कार्यक्रम के बारे में बताइए।
आज विश्व विकलांग दिवस है। इसमें दिव्यांग बच्चों ने कुछ चित्रकला रंगोली प्रतियोगिता में भाग लिया है। इसमें ब्लॉक के सभी बच्चे उपस्थित हुए हैं। चित्रकला में चौदह बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है और विभिन्न प्रकार के चित्र बनाए हैं उन लोगों ने और बच्चों में बहुत उत्साह दिखा, बनाने में अच्छे बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। प्राय सभी बच्चे पार्टिसिपेट किए हैं।
ये पूरे बच्चे अपने ब्लॉक के हैं मैम?
हाँ, ब्लॉक के बच्चे।
अभी ब्लॉक स्तरीय के।
ब्लॉक।
मुलताई छिंदवाड़ा रोड पर ग्राम पारसिंगा में एक शिक्षक को अज्ञात वाहन ने टक्कर मारकर किया घायल। शिक्षक के हाथ और पैर हुए फ्रैक्चर। खबर मुलताई से 27 नवंबर। प्राप्त जानकारी अनुसार दीनाजी पिता नौसू इवनाती, जो कि डहुआ के निवासी है, उम्र 50 वर्ष बताई जा रही है, उनका स्कूल जाते समय पारसिंगा के पास एक वाहन अज्ञात वाहन द्वारा टक्कर मार दी गई, जिसमें उनके एक पैर और एक हाथ में चोट आई है।
मुलताई विधानसभा अंतर्गत घाट पिपरिया में मनाया गया संविधान दिवस। खबर मुलताई से 27 नवंबर। मुलताई विधानसभा अंतर्गत आने वाले ग्राम घाट पिपरिया में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा के समक्ष संविधान दिवस मनाया गया। इस मौके पर गांव के बच्चे, बुजुर्ग और बड़े सभी लोग मौजूद रहे और भारतीय संविधान के बारे में समाज के जागरूक युवा हरेंद्र उपराले द्वारा लोगों को जानकारी दी गई। उन्होंने विस्तार पूर्वक बताया कि संविधान का निर्माण कब हुआ, कैसे हुआ, किन परिस्थितियों में हुआ और संविधान से हमें क्या-क्या अधिकार प्राप्त होते हैं। मुलताई से कुलदीप पहाड़े की रिपोर्ट। लगातार humdard news की खबर देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब_चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें अपनी राय ज़रूर बताएं।